हेलो दोस्तों, मैं एंजली एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आज हम बात करेंगे टिप्स, ट्रिक्स, सीक्रेट्स, इस्टर एक्जन, स्टोरी लाइन, हॉगवर्स लेगेसी के फोर्ट आवर की तो कहानी अब तक हुई है कि हम मेंटर प्रोफेसर फिक के साथ फिफ्ट एयर में डारेक एडमिशन लेकर हॉगवर्स पहुच गए हैं और हाउस में सेलेक्शन होकर हमारी पढ़ाई शुरू हो गई है पर क्योंकि हमें इंजिन मैजिक देख सकता है हमें पता चलता है कि परसिवल रेकहम और चार्ल्स रुकवर्ड ने किसी टाइप का मैजिक बाकी दुनिया से शिपा कर रखा है जिसे डेंडरॉप नाम का गॉबलिन विक्टर रुकवर्ड नाम के किसी विजर्ट के साथ ढून रहा है और इसी कारण हम पर हॉग्जमेट में हमला हो जाता है पर इस से हमारा इंशिन मैजिक इन्वोक हो जाता है यानि अब हम इंशिन मैजिक यूज कर सकते हैं तो हॉग्जमेट में हुई घटना के बाद हम वापस अपने डॉमेटरी में आ जाते हैं और नेक्स्ट मॉर्निंग उठते हैं फिर हम फिग से मिलते हैं क्योंकि उस लॉकेट में उन्हें एक मैप मिलता है जो दरसल हॉगवर्स का मैप था और क्योंकि हमें एंशिन मैजिक दिख सकता है हमें लाइबरेरी के रिस्ट्रिक्टिट सेक्शन में लाइट दिखती है पर अभी लाइबरेरी में जाने का फिग मना कर देते हैं जब तक शोर ना हो जाए कि कोई खत्रा नहीं आगे और अब फर्स पॉइंट है सबसे बड़ा इस्टर एक जो प्रोफेसर फिक के रूम के बाहर लड़कियों के बातरूम में मिलता है आपको याद होगा कि हैरिपोर्टर सीरीज में सेकेंड एर्माईडी ने पॉली जूस पोशन कहां बनाया था क्योंकि वो बनाना एलाउड नहीं था उसने इसे लड़कियों के बातरूम में बनाया था पर वो पहली ऐसी इनसान नहीं थी जिसने ऐसा किया इलीगल पोशन बनाना बातरूम में शायद बहुत पुरानी रीद चली आ रही है क्योंकि यहां भी हमें किसी का इलीगल पोशन बनता हुआ दिखता है और कलर से तो यह पॉली जूस पोशन ही लगता है उसके बाद हम प्रोफेसर हैकेट से मिलते हैं जो हमें क्रॉस वांड यानी सीक्रेट ड्यूलिंग कलब का राउन कंप्रीट करके आने को कहती है जिस कारण हमें पता चलता है कि यह उतना भी सीक्रेट नहीं है हम ल्यूकन से मिलते हैं और वो ड्यूलिंग के लिए हमें सेट करता है और हम एक प्रैक्टिस सेशन भी करते हैं नेक्स पॉइंट एक टिप है किसी भी ड्यूलिंग या फाइट के पहले अपने गियर्स जरूर चेक करें और जिसमें भी ओफिंस डिफेंस बढ़ता हो उसे सिलेक कर लें इससे आप ऐसे क्वेस्ट आसानी से जीट जाएंगे दो क्रॉस वन ड्यूलिंग के बाद आप फिर से प्रोफेसर हेकेट से मिलते हो जो इंसेंडियो यानि आग लगाने वाला स्पल सिखाती है और फिर आप फिक से मिलते हैं और दोनों लाइबरेरी जाने ही वाले होते हैं कि फीनियस नाइजिलस बलेक आ जाते हैं और फिक को अपने साथ ले जाते हैं इसलिए आप से बेस्टियन की हेल्प लेते हैं और डिस इलूजिन में चान यानि विब्रम समुएन आपको आगे जाने का कहकर खुद पीर्स के पीछे उसे रोकने चला जाता है आगे बढ़ने पर हमें फिर से इंशिन मेजिक के ट्रेसिस दिखते हैं और उसके बाद फिर से तोरन दुबार आ जाता है जिससे हम एथेनियम पहुँच जाते हैं और सूट अफ आर्मर गार्ड से फिर से हमारी फाइट होती है थर्ड पॉइंट एक टिप है कि फाइट करते टाइम जब भी आपको ऐसे ब्लू लाइट दिखें जादे से जादे उसे लेने की कोशिश करें क्योंकि इससे आपका इंशिन मेजिक का स्लैप खाली हो जाता है और इन ब्लू लाइट को लेने से वो फिर से रिफिल हो जाएगा फाइनल याप बुक तक पहुँचते हो जिसमें से मेमरी पैंसीव में जाती है और आप देखते हो कि एक छोटा सा गाउं में सूखा पड़ा हुआ है जहां दो बच्चे अपने पिता के साथ है वहाँ पानी का नामों निशान नहीं था तब याप आप वहाँ देखते हो कि परसिवल और रोकोर्ड एक और जादुगर और जादुगनी के साथ वहाँ आता है और अपना मैजिक यूज करके बारिश करा देते हैं गाउ लहरा उटता है बच्ची उनने जादु करता देख लेती है उसका भाई बिमार था कुछ साल बात वही बच्ची हॉगवर्स आती है उसका नाम इसी डोरा मॉर्गनाथ था उसका भी फिफ्टियर में एडमिशन होता है उस टाइम वहाँ पे हैडमिस्टर्स प्रोफेसर फिस गेरल्ड थी और वहाँ पे प्रोफेसर बकार भी था और ये दोनों ही उस दिन परसिवल और रुकुट के साथ बारिश कराने के टाइम शामिल थे और तब हमें पता चलता है कि पसिवल रेखेम का भी डाइरेक्ट फिफ्टियर में ही एडमिशन हुआ था जैसा कि हमारा और इसी डोरा का और तीनों ही लोग एंशिन मैजिक के ट्रेसर देख सकते थे पर इसी डोरा को इसे यूज करने का मना कर दिया जाता है या तक कि ट्राइ करने का भी जब तक कि उसे प्रॉपर ट्रेनिंग न दे दी जाए ये सब देखने के बाद हम वापस रिस्ट्रिक्टिड सेक्शन पहुँशते हैं और हमें पता चलता है कि से बेशिन पकड़ा गया पर वो हमें नहीं फसाता हम पुख लेकर प्रोफेसर फिक के पास पहुशते हैं सारी बाते बताते हैं फिक बुक को देखते हैं जिसमें से कुछ पेजिस मिसिंग थे वो बाकी बुक को पढ़ने का कहेकर बाद में मिलने का कहते हैं यहाँ पर आपको एक सिल्समेन मिलेगा जलाल सहमी नाम का यहाँ आप विंगन विल्ड पोशन टाइप को समान तो खरीदी सकते हैं पर मोस्ट इंपोर्टन लो ओफेंस और डिफेंस वाले गियर बेज भी सकते हैं गेम में कई बार चेस्ट बिलता है जिसमें गियर मिलता है पर आपका स्लोट फुल हो जाता है इस कारण आप उसे नहीं ले पाते हैं इसलिए बैटर है कि यहाँ पर गियर बेज कर अपने स्लोट्स भी खाली कर ले और उन मनी से कुछ बेटर समान खरीद लें इस location में कई side quest है चाहे तो आप उसे अभी complete कर लो चाहे तो बाद में करें जैसे अंड नाम के इस goblin का quest जिसमें goblin's उसके kart को ले जाते हैं जिसके लिए आपको goblin camp जाकर उनसे fight करके kart को release करना है kart enchanted होने के कारण वापस अपने आप अंड तक बहुँच जाएगी फिफ पॉइंट एक और टिप है जैसा कि हम जानते हैं forbidden forest में बहुत से animals रहते हैं इसलिए try करें कि उनसे बच कर निकलें ना कि उन पर जाकर जबरदस्ती attack करें जब तक मजबूरी ना हो तब तक आप उनसे पंगे ना लें और अगर आप रात में हैं तो जंगल के क्वेस्ट कम ही ले क्योंकि यहाँ पर रात में ज़ादा dangerous animal आ जाते हैं जो आपके level के उपर हो सकते हैं और उन्हें हराना बहुत मुश्किल हो सकता है इसलिए try करें कि उनसे लड़े बिना side से निकल जाएं earn के पास वापस जाकर आप उसे card दे देते हो earn को believe हो जाता है कि अच्छे wizards भी हैं और बुरे goblins भी इसी location पर एक और side quest है जिसके लिए बस पानी में जाना है और चीज़े collect करनी है by the way इस लड़की का नाम काफ़े कुछ Justin Finch Fletchley से मिलता है next point quest से related है और वो है Merlin's trial का जो काफ़े important है तो उसे आप जल्दी ही कर लें side पर आपको Nora Treadwell मिलेगी जो Ashwinder नाम के लोगों से गिरी है Harry Potter World में Ashwinder White Snake होते हैं यहाँ Ashwinder Victor Rokoot के साथ ही हैं आप उसे fight करते हो और Nora जो की researcher थी आपको बताती है कि कई साल पहले Merlin Hogwarts में ही पढ़ता था और यहाँ उसे बहुत से जादू को चिपा कर रखा था जो की wines covered pillars हैं जिसे trials of Merlin का नाम दिया गया Merlin के हर बुक में स्वेल्ड में सेंटर में एक सिंबल होता है जहां mellow sweet नाम के हर्ब को डालना है सिंबल पर mellow sweet डालते ही wines गायब हो जाती है और तीन पिलर चमकने लगते हैं तीनों पर incendio करने से सेंटर में ऐसा एक गजीबो बन जाएगा बस इतना ही करना है जहां कहीं भी सुर्ड दिखे वहाँ से हम वापस Hogwarts लोटते हैं और fig ने जैसा कहा हर्ब लौजी के class अटेंड करते हैं नेक्स पॉइंट एक सीक्रेट रस्टा और चेस्ट है आप क्लास के पहले अगर इस वे जाएंगे तो side से आपको यहाँ पर नीचे जाने का रस्ता मिलेगा इन सीडियों से आप नीचे जाएंगे तो इसके end में एक चेस्ट है एर्थ पॉइंट एक trick है ऐसे आये वाले चेस्ट आपको Hogwarts और Hogsmit में कई जगा देखने को मिलेंगे पर यह खुलते नहीं है इन्हें खोलने का एक trick है इस चेस्ट के आपकों से दूर जाओ और disillusionment चाम कर लो यानि invisible हो जाओ और फिर आकर चेस्ट खोलो तो यह खुल जाएगा और हमेशा इसमें आपको 500 coins मिलेंगे नेक्स पॉइंट एक amazing connection है Harry Potter timeline और इस timeline में Harry Potter timeline में हर्बोलोजी की प्रोफेसर का नाम Professor Sprout था जो की basically Botany से related नाम है और इस timeline में भी हर्बोलोजी की प्रोफेसर का नाम Professor garlic है जो again काफी हद तक Botany से related नाम है और finally 10th point एक Easter egg है हर्बोलोजी की class में आपको पूरी तरह से nostalgia फीलोगा जब first time हमने green house देखा और हर्बोलोजी की class देखी थी तो Mandrake replant किया था यहां भी first class में हमें Mandrake ही replant करना है इसके लावा यहां Venomous Tentacular, Detainy, Notgrass ऐसी कई चीज़े मिलेंगी इसके बाद हम यहां Chinese Chomping Cabbage कलेक करते हैं जो की fights में काम आ सकते हैं तो दोस्तों यह थे tips, tricks, secrets and storyline 4th hour की अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक और शेयर जरूर करें 5th hour की वीडियो के साथ मैं जल्दी वापस होंगी तब तक के लिए, बाई बाई